कि आई ये आज बात करते हैं सेकंडरी मूड डिसॉर्डर की इसका मतलब यह कि डिप्रेशन आता है मगर वो सेकंडरी है दुजिया मैं प्राइमरी बिलना अभिमारी कुछ तो भी अलग है तो आईए मेरा नाम है डॉक्टर दीपक के लिएकर मैं मनोविकार सेक्ष्रोग सम्मोंद था वेसमी तग्री हूं मेरे पास में काभी पेशेंट आते हैं डॉक्टर्स लोग बाकी रेफर करते रहते हैं कि उनको कुछ ना कुछ अदुस मेडिकाल प्राब्लेम है और मेडिकल प्राब्लेम है और अभी और अभी और अभी हो बिप्रेस्ट है उसका मूड बहुत खराब है उसको नर्वस लग रहा है निराश, उदास, ताम में मन नहीं, ठकान लग रही है, नीन नहीं आ रही है, खाना नहीं, पिना नहीं, कोई एनर्जी नहीं है, बहुत लोग एनर्जी लेवल है, रो रहा है, मतलब एक तम क्लासिकल डिप्रेशन दिखाए देगा, कि बहुत ही उसको डिप्रेशन आया के कि जिसके वाज़े से डिपरेशन पूहarlंको देखना जरूरी एक तो ऐसे हो दे कि ब्रेन की कंडीशन अब ब्रेन के कंडीशन में एक तो हता है कि ब्रेन का ट्यूमर आ पारकिंसान थिस्स मल्टीपल सक्लेरोसीश। फिर फिर ब्रेन में HIV का इंफेक्शन आ गया है HIV मतलब AIDS वैसे ही हो गया Huntington विसीज तो यह जो बीमारी है यह ब्रेन को पैरलेसिस हो गया खून कम पहुचा एक हिस्सा पूरा बदनका चले गया हेमिपले जाया है पैरलेसिस उसके बाद में फिर उसको डिपरेशन आते रहता है तो नेक्स्ट है कि pancreatic cancer pancreas जो है swadupindo यह liver तो उसका cancer यह उसकी ब्मारी liver की ब्मारी pancreas की ब्मारी diabetes sugar की ब्मारी thyroid thyroid का deficiency होना मतलब thyroid के hormones की deficiency होना उसके वजह से इसा होता है फिर विटामिन B12 डेफिशेंस यह से होता है विटामिन B12 उसके कमी से डिपरेशन आ जाता है तो इसके कमी सारी बीमारी आ है कि जो हमको मतलब शेरीग बीमारी है और उसके वज़े से डिपरेशन आया रहता है कैंसर कहीं भी कैंसर हों दो टर्मिनल इस उसको मालूम है कि अपन भी मरने वाले है तो उसके बाद में वहां उस समय डिपरेशन आते रहता है फिर हाट कंडिशन हाड में हाट का एटक आगया दोरा आए दिल का हाट के कोई प्राब्लेम से ब्लेड प्रशर बढ़ा हुआ है क कोई भी शैरिक बीमारी में आ सकता है तो कोई देखना बढ़ेंगा कि डिपरेशन को डिपरेशन सिर्फ ना ट्रीट करते हुए पहले आज़े साइक्याट्रिस मेरा फरस बनता है कि डिपरेशन यह और कोई बीमारी की वज़े से आ रहा जा है कि सिंपल रहता है कभी-कभी कि किड्नी में मतलब किड्नी की बीमारी है उसका सीरम क्रियाटिन बढ़ा हुआ है या इलेक्टरलाइट इम्बैलन्स है मतलब सोडियम पोटेशियम अपने ब्लड में कम हुआ है और उसके वज़ेस उसको डिपरेशन आ सकता है तो डिपरेशन का कोई भी पेशन मेरे पास तो जिनको इंको सेकंडरी डिप्रेशन है तो कोई मेडिकल बीमारिये उसके वैसे डिपरेशन आ रहा है तो वह भी पेशन हमारे पास में आते नहीं है क्यों कि उनको जाए डॉक्टर रहता है ट्रीट करने वाला वह उनको कुछ ना कुछ दव़ाई प्रिसकाइब करते रहत प्राइमरी कंडिशन ठीक होने तक क्यों रुकने का है प्राइमरी कंडिशन ठीक हो रहे हैं उसके साथ-साथ यह डिप्रेशन है वो भी ठीक हो सकता है तो ना डॉक्टर समझे रेफर करते हैं तो पेशेंट ने बोलना चाहिए ठीक है भी मुझे रेफर करो मैं सैकेट उसके आवास में दबा लेता हूं और एंटी डिप्रेशन प्रापर मात्रा में डोस में आप लेते हैं तो आपका डिप्रेशन पूरे को बड़ा ठीक हो सकता है रिखाया है कि कैंसवी उसमें डिप्रेशन आए हुआ है या उसको कोई लग भा मारा 살 appa में प्लेज़ अ विटामीन B12 और वो ठीक ही नहीं हो रहा है मतलब वो आप ठीक नहीं कर रहे है उसको depression है वो कभी suicide commit करता है तो इतना सस्ता injection है इतनी सस्ती दवाई है तो ठीक हो जाएगा thyroid hormone की कमी है thyroid gland काम नहीं कर रहा है thyroid का उसको tablet दे दो कुछ रूपे में उसका इलाज हो जाएगा और depression ठीक हो जाएगा तो इसे काफी सारे depressions है कि जो secondary depression है उसका इलाज होना जरूरी है यह लोगों को वीडियो फैला लोगों में एक जानकारी लोगों का education होना बहुत जरूरी है ताकि लोग उनका proper इलाज कर लेंगे यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक होना तो उसके पर क्लिक करो ताकि मेरी वीडियो की notification आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवात लोग हमको यहना counseling भी करते इसके लिए दूर-दूर से पढ़े phone आते रहते हैं बोलते हमको counseling करो phone के ऊपर counseling coaching हम उनको देते रह सकते हैं और वो share कर सकते लोगों को thank you very much